ठीक है, केस थ्री तक गया था ना हम लोग, केस फोर है, ये केस फाइव है।
जी सर। फाइव।
ये जो केस आएगा थोड़ा सा इंपॉर्टेंट केस रहता है कि ये हर Safety पर्सन को पूछा जाता है कि भाई अगर दो Tandem Lifting हो रहा है, क्या हो रहा है, Tandem अगर कोई Lifting हो रहा है, दो Crane लगा के नहीं तो दो फराना लगा के, कौन से कितना Load जा रहा है। कोई पूछ लेता है ना कि ये Crane में कितना Load आ रहा है, वो Crane में कितना Load आ रहा है, ये सबका एक कॉमन फंडा रहता है। दो Crane अगर दो फराना लगा रहे हैं किसमें कितना Load आएगा। सोच लो यहाँ एक है Crane लगा है, यहाँ एक Crane लगा है, ये ए पॉइंट है, सोच लो ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ठीक है। ए पॉइंट में कितना Load लेगा, डब्ल्यू एल ले रहा है, बी पॉइंट में डब्ल्यू आर ले रहा है, ठीक है। सोच लो ये दो Crane लगा है तुम्हारा, ठीक है। तो ये दो Crane लगा है, इसमें एक केस में एक चीज होना चाहिए, जब आप निकालने जाओगे कि कौन सा Crane में कितना Load हो रहा है, एक कंडीशन में इसको पकड़ पाओगे। पहले तो आपको एक केस में क्या पता होना चाहिए कि इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी आपको पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए? सेंटर ऑफ ग्रेविटी इसका पता होगा तो डी वन डी टू कितना है सोच लो। सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहाँ अगर पता चल जाएगा तो आप क्या करोगे कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी से स्लिंग ए कितना दूरी में है उसको डी वन ले लिया, बी स्लिंग कितना है उसको डी टू ले लिया। आप अब समझ रहे हो? तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी अगर पता चलेगा तो Load शेयरिंग मेथड में आपको पता चल जाएगा कि इसमें कितना Load लेगा और इसमें कितना Load लेगा। मगर एक कंडीशन के लिए क्या होना चाहिए, आपको सेंटर ऑफ ग्रेविटी पता होना चाहिए। सेंटर ऑफ ग्रेविटी आप कैसे निकालोगे? आइदर आप इंजीनियरिंग टीम से, आपका जो इंजीनियरिंग टीम से उससे मंगा सकते हो, नहीं तो आपको आपका मैकेनिकल टीम के साथ बैठ के उसको कैलकुलेट भी कर सकते हो, ठीक है। सेंटर ऑफ ग्रेविटी अगर निकालना है उसका और एक बार हम क्लास करेंगे। अभी भी ये केस फाइव में आपको सेंटर ऑफ ग्रेविटी का एक इनफॉर्मल मेथड में आपको मिल जाएगा। यहाँ Load शेयरिंग से आप कैसे सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकाल सकते हो, ये भी एक चीज मैं बताऊंगा, अल्टरनेट वे बताऊंगा कैसे सेंटर ऑफ ग्रेविटी आप निकाल सकते हो Load शेयरिंग मेथड से। ये सब जितना मैं बता रहा हूँ ना, केस थ्री, केस फोर, केस फाइव, ये सब Load शेयरिंग मेथड में बता रहा हूँ, ठीक है। तो Load शेयरिंग मेथड में भी आप सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकाल सकते हो। तो पहले देखेंगे ए कंडीशन में, ये Crane में सोच लो ये ए वाला Crane कितना Load लेगा। सोच लो अगर ये टोटल वेट कितना है, ठीक है, मतलब ए वाला Crane कितना Load लेगा, ठीक है। तो जब टोटल वेट इसका करेंगे, डब्ल्यू एल में सोच रहा हूं वेट ले रहा है ए वाला Crane, ठीक है, डब्ल्यू एल उसको बोलते हैं weight lifted by crane A. तो इसका अगर आप फॉर्मूला डालोगे तो कितना Crane लेगा, Crane ए Load taken by crane A, ठीक है, Crane ए क्या लेगा, Crane ए में क्या लेगा, Load कितना आ रहा है, डब्ल्यू एल कितना आएगा आपको, डब्ल्यू एल कितना आएगा, उसका फॉर्मूला क्या है निकालते हैं Load शेयरिंग मेथड में।
A
Load शेयरिंग मेथड में आप जब जाओगे, मैं क्या बोला था, ये Crane का हम डिस्कशन कर रहे हैं ना, तो अपोजिट में चलेंगे, D two divided by D total D, जैसे वो केस टू केस थ्री में चले गए थे हम, D two D two by D into
yes इसके D हाँ हाँ पहले D D one by D
D one by T, D ले लिया।
yes
अभी आपको और क्या पता है, टोटल वेट पता है, तो इसका
yes
total weight पता है ना,
yes तो डी
ये टोटल वेट है, सोच लो टोटल वेट है ये टोटल मटेरियल का, ठीक है। तो टोटल वेट ये हो गया आपका डब्ल्यू एल किसका है, ए Crane का, ठीक है।
यस
सेम टू सेम इसको अगर इस Crane कितना ले रहा है, अगर ये निकल जाएगा डब्ल्यू एल, तो आप क्या कर सकते हो टोटल वेट से, और डब्ल्यू आर निकालना चाहोगे आप, डब्ल्यू आर क्या करोगे, टोटल वेट क्या है, total weight minus W L कर लो, इसको निकालना क्या जरूरी है, टोटल वेट आपको पता है, ये एक, एक Crane कितना ले रहा है पता चल गया, तो माइनस कर लो ना।
यस यस पता चल गया। Total minus into W L total weight into W L minus W L
hmm hmm hmm. और Crane मार्जिन इसका पूछोगे, परसेंटेज ऑफ Crane मार्जिन कितना है, तो ये Crane का डब्ल्यू, ए Crane का, ए का, ए Crane का, Crane ए का कितना आएगा, W L by total weight, total weight into hundred कर लो ना, आ गया तुम्हारा। सिंपल सा कुछ नहीं, सिंपल मेथड है, सिर्फ आपको सेंटर ऑफ ग्रेविटी पता होना चाहिए। तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी से माप लो ये सीलिंग का दूरी कितना है, उस सीलिंग का दूरी कितना है। देखो सिंपली वे में दो Crane अगर लगा है तो उसको माप लो सीलिंग से कितना दूरी में है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये सीलिंग का ये साइड कितना वेट उठा रहा है आपको कैसे पता चलेगा कि भाई उसका प्रोपोर्शनल मेथड डाल दो, डी बाई डी कर लो इनटू टोटल वेट, तो आपको पता है टोटली जो मटेरियल उठा रहा है उसका टोटल वेट तो पता है आपको, आप कर सकते हो इसमें। तो ये केस करने के लिए क्या होना चाहिए, CG पता होना चाहिए और टोटल वेट पता होना चाहिए।
ठीक है, टोटल वेट ये भी पता होना चाहिए आपको ये केस में, ठीक है। जैसे सोच लो साइड में हमारा एक Tandem Lifting हो रहा है, इसको हम साइड में उठा रहे हैं, हमको तो पता है ये कितना टन का है, ये पता चल गया ना।
Yes sir.
सोच लो ये उठा रहा है तो अगर सिमेट्रिकल है सेंटर ऑफ ग्रेविटी आप आराम से निकाल सकते हो, कहाँ आएगा। अगर कोई अनसिमेट्रिकल Load है आप इंजीनियरिंग से हेल्प ले सकते हो, मैकेनिकल टीम से बैठ के आप सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकाल सकते हो। फिर वहाँ से आप डी वन डी टू माप लो, जो Crane लगा है उसका डिस्टेंस ले लो,
Yes.
ठीक है, समझ रहे हो।
हाँ यस।
तो केस फाइव में अगर आप जाओगे, इसमें क्या है कि भाई यहाँ सेंटर ऑफ ग्रेविटी को कैसे निकालोगे, आपको कुछ नहीं दिया है सेंटर ऑफ ग्रेविटी, यहाँ सेंटर ऑफ ग्रेविटी पता था बोल के आप निकाल दिए, एक Crane में कितना Load आएगा, वो Crane में कितना Load आएगा। यहाँ सेंटर ऑफ ग्रेविटी को निकालना है, मगर इसके लिए ये केस के लिए क्या होना चाहिए, ये मतलब दोनों साइड का Load पता होना चाहिए, ये साइड में कितना Load लगेगा, जो W L and W R is equal to known होना चाहिए, मतलब कि इसका वैल्यू कुछ होना चाहिए, ये वैल्यू अगर पहले से बताया होगा आप कर सकोगे। जैसे ये कंडीशन में आपको CG देना चाहिए, दिया था बोल के आप कर लिए, ये कंडीशन में आपको क्या दिया होगा, W L W R value दे दिया होगा, तो आपको अभी सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालना पड़ेगा, ठीक है। और इसका टोटल वेट तो आपको पता होगा, टोटल वेट ये भी पता है आपको, ठीक है।
टोटल वेट
तो सोच लो CG कैसे निकालोगे, हम जो ये डी वन था, ये जो डी वन देखे थे, मतलब ए सीलिंग से ए जो Crane से यहाँ का दूरी जहाँ तक है वहाँ सेंटर ऑफ ग्रेविटी था, सेम टू सेम यहाँ से यहाँ डी वन को हम कैलकुलेट कर लेंगे तो यहाँ का सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकल जाएगा।
वही उसका सही
सोच लो आप यहाँ सेंटर ऑफ ग्रेविटी सोच लो यहाँ आने वाला है, तो यहाँ से यहाँ डिस्टेंस कितना है, यहाँ से यहाँ डिस्टेंस आप देखोगे तो ये डी वन है, डी वन है, तो ये डी वन को अगर हम कैलकुलेट कर लेंगे तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी मिल जाएगा, यहाँ मिल जाएगा ना हमको। तो डी वन कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये डी वन कैलकुलेट करेंगे कि एक Crane से ये कितने दूरी में है। अगर डी वन कैलकुलेट हम करेंगे हम्म, तो हमारा पास क्या क्या दिया है देखो, ये डी वन अगर कैलकुलेट करेंगे तो कौन सा Load लेंगे? ये दिया है, ये दोनों में से दिया है। अगर इसको कैलकुलेट यहाँ से हम कैलकुलेट कर रहे हैं तो ये डिस्टेंस पकड़ेंगे ना, ये डिस्टेंस नहीं पकड़ेंगे। हमको दिया क्या है? ये दिया है डब्ल्यू एल, डब्ल्यू एल दिया है, सोच लो ये दिया है, डब्ल्यू आर दिए दे दिया है हमको, बी दे दिया है, वैल्यू दे दिया है कि ये इतना टन ए टन लेगा, ये बी टन लेगा, ये दोनों साइड का वैल्यू दे दिया है ऑलरेडी। टोटल वेट तो दे दिया है, वैल्यू दे दिया है, ठीक है। तो ये तीनों चीज सिर्फ हमको पता है इसमें, और कुछ पता था क्या?
नहीं।
ये तीनों को लेकर हम फॉर्मूला डालेंगे ना, Load शेयरिंग करेंगे। Load शेयरिंग कैसे डालेंगे? डी वन कहाँ से? डी वन है यहाँ से, पहला वाला आप पकड़ रहे हो, ये वाला Crane से पकड़ रहे हो ना।
Yes.
अगर ये वाला पकड़ोगे तो आप कौन सा वेट को लोगे?
W R
W R into
D one
into W R ले लिए आप, टोटल वेट ले लिए, इंटू डी कर लो।
D into D.
तुमको ये तीन चीज था ना, तीन चीज था ना। Load प्रोपोर्शनल आप कैसे करते थे? डी वन डी टू मिलता था बोल के आप D one by D two कर देते थे। यहाँ कोई डी वन फी वन दिया है क्या? आप तो डी वन निकाल रहे हो, तो डिस्टेंस में आप प्रोपोर्शनल नहीं कर पाओगे।
Yes.
अभी अभी प्रोपोर्शनल किसमें कर पाओगे? ये दोनों दिया है, इसमें proportional करना पड़ेगा तुमको।
W W W R
तो प्रोपोर्शनल इसमें लगाया डब्ल्यू आर, ये इसको अगर आप कैलकुलेट कर रहे हो, अल्टरनेट ले लिया, अल्टरनेट कर लिया, टोटल वेट डाल दिया, इनटू क्या कर दिया, Total distance को ले लिया आप, समझ रहे हो?
D.
सेम टू सेम। तो डी वन अगर पता चल गया, ये डी वन अगर पता चल गया, सोच लो कितना, यहाँ एक वैल्यू आ गया, ठीक है, डी वन यहाँ तक पता चल गया, मतलब यहाँ अगर पता चल गया डी वन, तो यहाँ से क्या होगा, डी टू मिल गया तुमको, जितना होगा डी टू का वैल्यू भी आ गया। तो यहाँ आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी जा रहा है, तो यहाँ से भी आप सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकाल सकते हो। डी वन जहाँ क्रॉस हो रहा है, ठीक है, तो आप वहाँ से भी Centregravity मिल गया आपको, ठीक है, समझे नहीं समझे?
Ji sir.
तो, तो डी टू कैसे निकालोगे भाई? टोटली डी दिया है, Minus कर लोगे, डी टू निकल जाएगा आपको।
Yes. W R upon total weight into D.
तो डी जरूरत नहीं है ना, आप डी वन निकल गया, डी तो है ऑलरेडी, डी से डी, डी वन को माइनस कर दो, डी टू निकल जाएगा तुम्हें।
W
तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्रॉस यही हो रहा है, डी वन जहाँ तक है वहाँ तक आप Centregravity आएगा, वहाँ से तो डी टू स्टार्ट हो रहा है ना तुम्हारा, ठीक है, यही है। इसके बाद जो रहेगा टेक्निकल यहाँ तक था, आपको बेसिक रहेगा, Lifting का एक बेसिक का करेंगे, ठीक है। चलो।
जैसे सर ये डब्ल्यू एल और डब्ल्यू आर
बोलो। तुम समझ में आ रहा है कि ये डब्ल्यू एल डब्ल्यू आर क्या है, यही है ना?
यस यस सर
मतलब डब्ल्यू एल क्या लिखा हूँ, डब्ल्यू एल ए टन, मतलब ए साइड का, ए साइड का कितना Load उठा पाएगा, उठा रहा है, कितना टन उठा रहा है, ये दोनों हमको पता होना चाहिए।
एक तो ये इस
ये साइड का कितना Load है और ए साइड में कितना Load है, ये दोनों अगर पता चल जाएगा, ये तुम सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहाँ से निकाल सकते हो।
Crane से उठाने के बाद
मैं इसीलिए लिखा है एक केस स्टडी में, इसीलिए लिखा कि भाई ए साइड का अगर Load पता है तुमको, ए टन लिख लिया, ए साइड का Load अगर पता है बी टन लिख दिया, तो टोटल Load तुमको पता चल गया, टोटल Load पता चल गया ना, ए बी मिला दोगे तो टोटल Load हो गया। तो इतना ही दिया है और कुछ नहीं दिया है तुमको साइड में। अभी तुमको बोलेगा सेंटर ऑफ ग्रेविटी कैसे निकालोगे, ठीक है। तो तुमको ये दिए मिला है, ए मिला है और सिर्फ टोटल वेट मिला है और कुछ मिला ही नहीं।
जी भी मिला
तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालने के लिए क्या करोगे भाई, अगर ये एक Crane से अगर दूरी निकाल देंगे, सोच लो सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहाँ आने वाला है, ये जो डी वन में बताया था, तो वहाँ तक अगर दूरी निकल जाएगा तो भाई वहाँ सेंटर ऑफ ग्रेविटी आने वाला है तुम्हारा, डी वन वही खत्म हो रहा है तुम्हारा।
हाँ जी yes sir yes yes sir
तो डी वन अगर निकालना है तो मैं बोला था Load प्रोपोर्शनल डालना, यहाँ कोई डिस्टेंस का प्रोपोर्शनल है क्या, डी वन डी टू तो पता नहीं है, हम तो निकाल रहे हैं।
yes
तो उसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास Load दिया है, अल्टरनेट Load लेंगे। अगर इसको पकड़ना है, इसको अगर हम कर रहे हैं कि यहाँ से अगर पकड़ रहे हैं डी वन को, डी वन कहाँ से पकड़ रहे हैं, पहला वाला पॉइंट से, तो Load अल्टरनेट वाला लेंगे, Load ले लिया alternate divided by total load into भाई तुम्हारा जो,
yes yes sir जी। यस यस मतलब पहले हमको Crane लगा के उसका वेट ले लेना है।
ठीक है। हाँ भाई, तुम्हारा मैकेनिकल इंजीनियर को पता है कि किस टाइप में जो मटेरियल है उसका वॉल्यूम क्या है, मतलब किसमें बना है, उसके पास ड्राइंग रहता है, सब कुछ रहता है, कितना टन का वेट है वो तो देख के बता देते हैं, वो कैलकुलेशन तो कर ही देंगे ना, वो तो आराम से आपको मिल जा सकता है।
Load ले लेना है। ड्राइंग में वेट उसका टोटल वेट ड्राइंग में दिखा देगा। यस ऐसे सर सपोज करिए मान लीजिए दस टन का टोटल हमारा वेट है, दस टन का वेट है और हम दोनों तरफ Crane लगा दिए, ठीक है, और हमारा सिमेट्रिकल पोजीशन में नहीं है वेट, और हम एक Crane लगाए, दूसरा Crane लगाए, दूसरे Crane को हम उठाए, पहले Crane को Crane से उठाए तो वो वेट आ रहा है छः टन, एक उठा रहा है छः टन, और दूसरे से उठा रहे हैं तो फिर उसमें चार टन आ रहा है, तो चार टन उसमें चार टन लिख देंगे।
हम्म हम्म लिख दो छह टन, हाँ चार टन लिख दो,
तो फिर हम यहाँ पे फार्मूला डी वन में हम लिखेंगे फोर इंटू डी वन और टोटल वेट दस, उसके बाद निकालेंगे तो उसका CG निकल जाएगा।
टोटल वेट दस इंटू इंटू टोटली यहाँ से यहाँ डिस्टेंस कितना है,
ओके ओके सर, आप समझ लो, अब क्लियर हो गया, बिल्कुल क्लियर हो गया।
अभी क्लियर है? चलो ठीक है।